हेलो दोस्तों, मेरा नाम है वीरेन और आज के इस वीडियो में हम review करने वाले हैं कैनन के नए mirrorless E O S M two hundred को। इस वीडियो में आप देखेंगे इसका review. इस कैमरा को मैंने अपनी ट्रिप पे यूज करके देखा है, उसके बाद जो भी इसका review है वो मैं उसी प्रैक्टिकल यूसेज के बेसिस पे आपको शेयर कर रहा हूँ। मैंने इस प्रोडक्ट को अभी अपने पाँच दिन के राजस्थान ट्रिप पे यूज करके देखा है, जहां पे बहुत ही अलग अलग लाइटिंग कंडीशन में हमने इसे चेक किया। मैंने इसे चेक किया था जब बिल्कुल हार्श लाइट थी, डे लाइट में जोधपुर में। उसके अलावा मैंने इसे यूज किया जैसलमेर में, जहां पर हमने इसे कोहरे में भी शूट करके देखा। मैंने इसे नाइट टाइम पर फोटोग्राफ्स खींच के देखे हैं। इसके अलावा जो इसका मैंने अलग टाइम पर यूज किया वो सनराइज और सनसेट के लिए था। वो सारे फोटोग्राफ्स मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में शेयर करूंगा। बात करना चाहूंगा इसके कुछ ऐसे फीचर्स के बारे में जो इसे सोशल मीडिया यूजर्स के लिए मस्ट बाय बनाते हैं, जिनमें से पहला है इसका क्रिएटिव असिस्ट। मतलब कि जब आप फोटोग्राफ खींच रहे हैं या खींच चुका है आपका फोटोग्राफ, उस फोटोग्राफ को आप अपने कैमरा में ही एडिट कर सकते हैं। तो क्रिएटिव असिस्ट फीचर को आप यूज कर सकते हैं, जिसमें आप कलर करेक्शन कर सकते हैं, जिसमें आप बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं और इस टाइप के बहुत सारे और फीचर्स भी आपको इसके क्रिएटिव असिस्ट में मिल जाएंगे। आप फोर के में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप one twenty F P S का स्लो मोशन यूज कर सकते हैं और जो भी फोटोग्राफ आप कैप्चर कर रहे हैं उनको आप हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तरीके से यूज कर सकते हैं। मतलब आपके इंस्टाग्राम, आपके फेसबुक, आपके किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए जिस तरीके का आपको फोटो या वीडियो चाहिए उस तरीके का फोटो वीडियो आप इससे ले सकते हैं। इसमें आपको किसी भी एक्सटर्नल ऐप की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब भी आप कोई वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वो वीडियो आप डायरेक्टली अपने मोबाइल पे डाल सकते हैं, क्योंकि ये एम पी फोर फॉर्मेट में रिकॉर्ड करता है, जिसको आपके मोबाइल से डायरेक्टली एक्सेस किया जा सकता है और मैक्सिमम सॉफ्टवेयर उसे सपोर्ट करते हैं। हमें व्लॉगिंग के लिए अपना एक कैमरा चाहिए, हमें यूट्यूब के लिए अपना कैमरा चाहिए और हम ऐसा कैमरा चाहते हैं जो हमें इंस्टेंटली हमारे लिए फोटोग्राफ्स क्लिक करके ऐसी फोटोग्राफ्स या ऐसे वीडियोस बना के दे दे जिनको हम सोशल मीडिया पर डाल सकें। तो इसके लिए आप इसके एक सौ अस्सी डिग्री टिल्टेड स्क्रीन को यूज कर सकते हो, जिसको आप एज ए सेल्फी यूज करना चाहते हैं तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। अगर आप व्लॉगिंग के लिए वीडियोस बनाते हैं तो उसके लिए ये बहुत पॉपुलर है। और इसमें एक खास चीज़ जो है कि वो जब भी आप वीडियो बना रहे होते हैं तो जनरली अभी तक ये होता था कि हम कोई भी वीडियो शूट करते थे तो वो इसी लैंडस्केप फॉर्मेट में ही बनता था, लेकिन अब आप वर्टिकल या फिर पोर्ट्रेट मोड में जो वीडियो बनाते हो वो वीडियो ऐसे ही रिकॉर्ड होगा। और इनकी खास बात यह है कि आप इंस्टाग्राम पर इसको डायरेक्टली पोस्ट कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको उस वीडियो को पोस्ट प्रोसेसिंग में रोटेट करने की जरूरत नहीं है, वो बाय डिफॉल्ट आपको यहीं पर रोटेट हो जाएगा। मतलब जैसे ही आपने ऐसे वीडियो कैप्चर किया तो वो वीडियो फिर आपको फाइनल उसका जो रिजल्ट है वो ऐसे ही एक वर्टिकल वीडियो में मिलेगा। तो दोस्तों बात करते हैं इसके हाईलाइट पॉइंट्स के बारे में। सबसे पहले ये चौबीस मेगापिक्सल A P S C crop sensor है।
और डिजिक एट प्रोसेसर के साथ है, तो इसका मतलब यह है कि काफ़ी फास्ट प्रोसेसिंग है, काफ़ी एडवांस इसकी इमेज क्वालिटी है। और अगर हम बात करें ऑटो फोकसिंग का, तो ये आई ऑटो फोकस के साथ आया हुआ है। मैंने इसे टेस्ट करके देखा था, काफ़ी अच्छा आई फोकस है इसका और phase plus eye focus auto focusing है। और जो मार्केट में अभी ट्रेंड में है वो है फोर के, और आप इसमें ट्वेंटी फाइव पी पे फोर के यूज कर सकते हैं। ये camera six point one F P S shoot कर सकता है, जिसमें से फोर एफ पी एस आप ऑटो फोकस के साथ ले सकते हैं। आप C R three raw file use कर सकते हैं, जो कि प्रोसेसिंग में आपको बहुत ही ज़्यादा एडवांसमेंट देती है। इसके अलावा जो इसकी बैटरी रेटिंग है वो है तीन सौ पंद्रह शॉट एक बार के फुल चार्ज में। वाईफाई ब्लूटूथ के साथ इनेबल्ड ये कैमरा इंस्टेंटली आपके इमेजेस को आपके मोबाइल में ट्रांसफर कर सकता है। ये प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, काफ़ी छोटा है और सबसे खास चीज़ जो जिसने मुझे काफ़ी इंप्रेस किया वो है इसका बहुत ही स्मॉल साइज। अगर आप ऐसे देखेंगे तो ये बहुत ही स्मॉल साइज आपको इसका नज़र आएगा। लेंस और बॉडी अगर आप इन दोनों को अलग अलग कर देते हैं तो पॉसिबली ये आपके जैकेट या फिर आपके पैंट की जेब में चले जाएंगे, इतना लाइट वेट इसका है। इसके अलावा आप इसमें अगर किसी एग्जिस्टिंग लेंस, जो आपके पास कैनन के एग्जिस्टिंग लेंस हैं, अगर आप उनको यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये एक अडॉप्टर चाहिए। ये E F E S M adapter है, जो कि आपके किसी भी ए पी एस सी या फिर फुल फ्रेम, उन दोनों में लगने वाले जो लेंसेज हैं उन लेंसेज को आप इसके थ्रू यूज कर सकते हो, यानी कि ई एफ एस और ई एफ दोनों लेंसेज इससे यूज हो सकते हैं। हाल फिलहाल मेरे पास एक चौबीस एक सौ पाँच एम एम लेंस है, जिसको मैं इस पर लगा के आपको दिखाता हूँ। सिंपली इसके लिए हम इसको निकालेंगे और ये मैंने जो इसका अडॉप्टर है, ये अडॉप्टर इस पर माउंट कर दिया है। इस अडॉप्टर के माउंट होने के बाद आप इस पर ये लेंस फिट कर सकते हैं। Your camera is ready to use. So इसमें किसी भी लेंस को लगाने के के लिए जो एडॉप्टर लगा हुआ है, इस एडॉप्टर की वजह से इस लेंस का कोई भी डेटा लॉस नहीं होगा, इसकी क्वालिटी पर भी इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। मतलब आप हंड्रेड परसेंट इस लेंस को इस बॉडी के साथ यूज कर सकते हैं। तो हाल फिलहाल अगर आप इसे शूट करना चाहते हैं तो सिंपली ये शूट के लिए रेडी है। मैं दिखा देता हूं आपको कि कैसे आप इसे शूट कर सकते हैं। गुड टू गो, आपका फोटोग्राफ आपको मिल जाएगा। इस तरीके से इन बॉडीज पर लगने वाली जो लेंस की रेंज है वो काफ़ी बड़ी हो जाती है, आपको बहुत बड़ी रेंज मिल सकती है जिसमें आप किसी भी टाइप का अपना लेंस यूज कर सकते हैं।
अब आते हैं इसके बाकी और फीचर्स पे। इसके डिज़ाइन के हिसाब से अगर हम इसमें देखें तो इसमें बहुत ही कम बटन है। आप देख सकते हो मोड डायल में सिर्फ तीन बटन दिए हुए हैं, ऑटो, स्टिल फोटोग्राफी के लिए और वीडियो फोटोग्राफी के लिए, जिनके फंक्शंस आप इसके टच स्क्रीन के थ्रू यूज कर सकते हो। उसके अलावा अगर हम बैक साइड में देखते हैं तो यहाँ पर कुछ ही लिमिटेड बटन दिए हुए हैं, जिनमें मेन्यू, रिकॉर्डिंग और उसके अलावा एक आ, कुछ और फंक्शंस हैं और साथ में प्ले का बटन दिया हुआ है। अगर हम इसके बैक साइड में देखते हैं तो हमें ट्राइपॉड पर माउंट करने के लिए यूनिवर्सल स्क्रू मिलता है और यहीं पर इसका बैटरी है, जहां आप इसे स्लाइड करके इसकी बैटरी निकाल सकते हो। और इस साइड में इसके माइक के पोर्ट हैं। अगर हम इस साइड की बात करें तो ये कार्ड स्लॉट है जहां पर आप अपना कार्ड डाल सकते हैं। इसी के साथ में हमें एच डी एम आई और U S B type C port मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर एक हार्ड बटन दिया हुआ है जिसके थ्रू आप अपने फ्लैश को ऑन कर सकते हो। फ्रंट साइड में इसके फोकस बीम दी हुई है, जो आपने देखा होगा जब भी हम लो लाइट में फोटोग्राफी कर रहे होते हैं तो यहाँ से एक बीम फायर होती है जिसके थ्रू ये फोकस ले सकता है। तो चलिए इसे ऑन करके देखते हैं। ऑन करने के लिए हमें सबसे पहले इसका कैप हटाना है। यहाँ पर इसमें एक लॉक दिया हुआ है इसके लेंस में, इसको अनलॉक करना है। अनलॉक करके आप इसे फिफ्टीन पे लेके आएंगे। अब आप इसे वापस यहाँ नहीं ला सकते अनटिल अनलेस आप इस बटन को वापस प्रेस नहीं करेंगे। तो उसके बाद हमने इसकी स्क्रीन को थोड़ा सा अपनी स्क्रीन अपने हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर लिया है। ये हमें इसका व्यू दिखाई देना शुरू हो गया है। तो अभी हमने इसे स्टार्ट किया और हम ऑटो मोड में हैं। ऑटो मोड में आप इसमें कुछ फीचर्स यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको इन्फो बटन प्रेस करना पड़ेगा। इसके अलावा दूसरा मोड इसमें है फोटोग्राफी वाला, उसके लिए हम इस डायलर को घुमाएंगे। ये अभी मैनुअल मोड पे मैंने रखा हुआ था। जब आप इसे क्लिक करते हैं तो इसमें आपको बहुत सारे और ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिनमें आपका जो हमारे क्रिएटिव फोटोग्राफी होती है उसके लिए, या फिर आपके जो ऑटो मोड है उनको आप अलग अलग तरीके से यूज कर सकते हो। इसके अलावा ये जो डायलर है इसके साथ साथ आप शटर स्पीड चेंज कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो आप डायरेक्टली इनको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। टच स्क्रीन के थ्रू आप इनको यूज कर पाएंगे। आप अपना I S O change कर सकते हैं और फीचर्स जो हैं आप उनको भी यूज कर सकते हैं। <clears throat> सो, ये पूरे का पूरा टच स्क्रीन बेस्ड है। मेन्यू अगर आप देखते हैं तो मेन्यू में आपको सिंपली कैनन के ऑलमोस्ट जितने भी कैमरे भी मार्केट में हैं उन सब में सेम ही मेन्यू यूज होता है, कुछ कुछ फीचर्स अलग हैं, तो आप वो मेन्यू यूज कर सकते हो। फाइनली हमारे पास एक और ऑप्शन है जो है वीडियो का, उस पर हम चले जाते हैं। जैसे ही आप वीडियो पे आते हैं यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हुए हैं। आप चाहिए तो आप ऑटोमेटिक वीडियो यूज कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो मैनुअल वीडियो यूज कर सकते हैं। जब आप ऑटोमेटिक वीडियो में होंगे उस टाइम पे आप अपने शटर स्पीड या बाकी और चीज़ों को चेंज नहीं कर सकते, लेकिन जब आप मैनुअल वीडियो में आ जाएंगे वहाँ पर आपको फिर से ये परमिशन मिलती है कि आप अपने शटर स्पीड और बाकी जो एक्सपोजर के एलिमेंट्स हैं उनको चेंज कर सकते हो। फाइनली आप रिकॉर्डिंग वाला बटन दबाएंगे तो रिकॉर्डिंग आपकी शुरू हो जाएगी। तो ये इसके बेसिक फीचर्स हैं।
अगर आपको इसमें वाईफाई यूज़ करना है तो उसके लिए आप मेन्यू में जाके यहाँ पर वाईफाई का ऑप्शन है जिसको आप वाईफाई के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली। मैं अभी रेडमी का फ़ोन मैंने इससे कनेक्ट किया हुआ था तो वो यहाँ पर आपको दिखाई देना शुरू हो जा रहा है। कैनन के अभी न, सारे नए प्रोडक्ट्स में जो मोड फीचर गाइड आने लगी है उसकी वजह से आप इसके जो फीचर्स हैं उनको समझ सकते हो। उसका ग्राफिकल डिस्प्ले दिया हुआ रहता है जिसकी वजह से आपको किसी भी फंक्शन को सिलेक्ट करने में आसानी हो जाएगी। अगर मैं इसकी वीडियो क्वालिटी की बात करूँ तो हमने इसमें वीडियो क्वालिटी के लिए फोर के रिकॉर्ड करके देखा, हमने इसमें फुल एच डी रिकॉर्ड करके देखा, मैंने इसे slow motion H D videos बना के देखे हैं तो उनको आप यहाँ पर देख सकते हो। मैंने इसे टाइम लैप्स वीडियो बना के देखे हैं जो बहुत ही इंप्रेसिव हैं। आइए इसके कुछ फोटो और वीडियो सैंपल्स देख लेते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने E O S M two hundred को review किया है। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं क्योंकि उससे आपको पता चलेगा कि मैंने नया क्या अपलोड किया हुआ है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।